अब बनाएंगे बत्वे के प्राटे कैसे बनाते हैं यह रेसिपी में आज आपको बताऊंगी और दिखाऊंगी फ्रेंट्स यह बत्वा है मैं यह मैंने साप कर लिया देखो कितना अच्छा बत्वा लग रहा है अब हम इसको दो लेते हैं देखे फ्रेंट्स को अच्छे से दो लेना है तिक इसमें मिक्तिनी होनी चाहिए बरना फिर अच्छा नहीं लगेगा देखे फ्रेंट्स में यह इस में डाल रहे हूं यह में हम रब के उबाल देंगे अब मैं डाल दीते हूं एक ग्लास पानी यह देखे मैं ने ग्लास पानी डाल दिया है अब हम इसको पर रख देंडक्सन पर देखे मैंने चलू कर दिया है यह पूत अच्छा हो जाएगा अब हम इसको उबालेंगे वणने बाद देखे फ्रेंड्स पानी गरम वागिया है, पानी में ख़दा लगने लग रहा है, हमारा बत रच्छे से बल जाएगा, देख सकते हैं यांद, देखे, इतना अच्छा हो रहा है, देखे फ्रेंड्स ये इछ बल गया है, अब भन बर देते हैं और इसे एक अलग बर्तली काल लेते हैं उसके बाद हमें से आटे में मिलाएंगे आप देखें ना इसमें नमक भी डालूंगी प्रेंट में यह आटा ले लेते हूं देखो यह आटा है जितना आपको आटा लेना है उतना ले सकते हैं सारा बतवाइस में डाल देती हूं सारा डाल देना है उसके बाद हम इसमें नमक डाल देंगे एक चमच यह देखें यह ने इच्छी नमक डाल दिया है अब इसको अच्छे से मिलाना है देखिए मैंने पानी बेरी होग்या है पानी भी मिल काना है फ्रेंट्स देखिए मैं यह आटा बना रही हूं ऑट आ के मिला लेजी आप सब ठैसे एक और बन के पष дов ऊचका है Assault, देखियो आटा बनके बिस ट्रऑनी WAR सकये है अप देख शकूंत पूरा यह रडी है अब मैं बनाकर दिखाते हैं आपको कैसे बनाना है यह देखते रही आप यह देखिए ऐसे करना है तो हमारा बेलान है बेलन्स इसको ऐसे बेलना है खाने बहुत टेस्टी होते हैं बत्रे के प्राटे सर्दियों में खाने चाहिए सब को बहुत अच्छे लगते हैं यह बं के रहे हो चुका है अब मैंने चाल लेगा हो चुका है अंच लग रहे हैं पर जला देती हूं इसको इसको प्लेट देना है देखिए फ्रेंट्स हमारा यह ऐसा हो गया है अब इसको प्लट देती हूं अब इस पर लगाते हैं अब देखिए मैंने के थोड़ा सा ओल लिया है मैं इस पर लगा देती हूं देखो कितना अच्छा कलर आ रहा है ज्यादा गिरिगाए पर डॉंट वरी सब चलता है तुकि जितना ज्यादा ओल काओगे तो वेट बढ़ जाएगा देखिए देखिए फ्रेंट्स यह हमारा प्राठा बन चुका है कितना अच्छा लग रहा है देखिए वह सुन्दर है क्रारा करारा टेस्टी प्राठा है बत्यों के प्राठी बहुत अच्छे होते हैं आप भी काई देख सकते हैं आप हमारी वीडियो गर अच्छे लगे हैं तो लाइक करें सस्क्राइब करें